Hello everyone, a very good evening to all of you. Welcome to the CUET of Adda247. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सब जानते हैं, CLAT का आज एग्जाम था और काफी कैंडिडेट्स हमारे यहाँ से एग्जाम देने गए थे और ये पेपर हम लोग के पास आ गया है। और जो आज का सेशन होने जा रहा है बहुत ही मतलब हम लोग बताएंगे कि जो हमने पढ़ाया क्या वो चीज आप लोगों के पेपर में आया कि नहीं आया। तो जो भी यहाँ पे कैंडिडेट हैं, पहले सबसे पहले आप लोग सेशन को लाइक कर दीजिए और जितना हो सके आप लोग सेशन को शेयर करिए सो that और भी कैंडिडेट्स के पास ये मौका मिले कि जाने कि CLAT के क्वेश्चंस कैसे आते हैं। तो हम लोग Ashish sir and Kumar Akash sir मेरे साथ हैं यहाँ पे। सो हम तीनों टीचर्स आप लोग को यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं CLAT का पेपर, CLAT का एनालिसिस और बताएंगे कैसे क्वेश्चंस आते हैं आप लोगों के लिए। तो सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगी आशीष सर के साथ कि वो इंग्लिश का पेपर डिस्कस करें कि क्या लेवल था इंग्लिश के पेपर का।
Hello everyone, good evening, good evening, welcome. I am sure आप लोग अब आ गए हैं अपना पेपर देके, जिस घड़ी का आपको था इंतजार, जहां पर आपको पता करना था कि पूरे साल की जो मेहनत करी है हमने CLAT के पेपर के लिए, क्योंकि CLAT जैसा जो पेपर होता है, ठीक है, जहां पर रीडिंग के ऊपर इतना ज़्यादा एम्फेसिस दिया जाता है, तो क्या, क्या वो पेपर उतने ही जो हमने प्रैक्टिस करी थी उसके ऊपर उम्मीदों पे खरा उतर पाया या नहीं। तो मेरा नाम है आशीष गर्ग और मैं आपको लेके चलूंगा इस, आ, पेपर पे। ये है एक्चुअल पेपर जो आप देख रहे हैं CLAT 2022 का, जो हमारे सामने खुला हुआ है। और एज एक्सपेक्टेड जो पेपर था वो बिल्कुल उसी लाइंस पे था जो हमने प्रीवियस ईयर्स में भी देखा है। हर बच्चा आके CLAT के बाद यही कंप्लेन करता है कि पेपर बहुत लेंदी था, तो ये भी एक लेंदी सा पेपर था जिसमें बहुत सारे बच्चों ने हमें ये बताया है कि आ, पेपर उनका कंप्लीट नहीं हुआ, थोड़ा छूट गया, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा क-, सुनने में आया है। अगर हम इंग्लिश, अगर हम इंग्लिश सेक्शन की बात करें, अगर हम यहाँ पर देख रहे हैं कि ये इंग्लिश सेक्शन है यहाँ पे, तो इस इंग्लिश सेक्शन में अगर आप देखेंगे the type of question, ये पहला वाला देखिए जो पैसेज है, एक मॉडरेट सा पैसेज लग रहा है जो कि हमारे पास है, and we are talking about COVID nineteen के ऊपर हमने बात कर रहा है, wash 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 your hands, तो बेसिकली सेफ्टी के ऊपर ये बात कर रहा है। अ, जो अगर हम देखें ज्यादा डिफिकल्ट पेपर, अ, पैसेज नहीं था, ये बहुत, अ, डायरेक्ट से क्वेश्चन थे, एक इन्फरेंस बेस्ड क्वेश्चन था इस पूरे के पूरे पैसेज के अंदर। अगर आप इसके अंदर देखें तो main idea of the passage, main idea of the passage या सेंट्रल थीम के क्वेश्चन हमने इतने कराए हैं आपको या इतनी बार बताया है कि इनको करने का तरीका क्या होता है।
ठीक है, so main idea of the passage में देखिए हमारे साथ भी कभी-कभी ऐसी चीजें हो जाती हैं कि आपको डबल डबल आवाजें सुनाई देती हो, लेकिन इसलिए <laughs> हमें भी यहाँ पर इतना ही एक्साइटमेंट, you know, nervousness आपके साथ हमें भी हो जाती है और उस नर्वसनेस में कभी-कभी ऐसी चीजें हो जाती हैं। तो चलिए आते हैं, वापस चलते हैं पेपर की तरफ। तो यहाँ पर देखिए, from the passage it is evident that doctor Ignace theory was rejected because, it's a direct question, वहां पर ये डायरेक्टली मिलेगा आपको पैसेज में कि क्यों ये जो थ्योरी थी उसको रिजेक्ट कर दिया गया। दूसरा क्वेश्चन है, from the passage one can conclude that ये fill in the blank type का क्वेश्चन है। इस fill in the blank type के क्वेश्चन में अगर आप जाके इसको ढंग से पढ़ेंगे तो आपको मिल जाएगा। एक क्वेश्चन है, from the passage it can be inferred that Max but this one question, this one question could be a difficult one for everybody. तो चार क्वेश्चन इसमें से बनते हैं जो बच्चा कर सकता है। तो मैं ये इसलिए लेके चल रहा हूं सो that बच्चों को पता चल जाए कि कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर सकते थे, uh, from English section. Total overall English की सेक्शन में आप 18 से 20 मिनट या मैक्सिमम 21 मिनट का टाइम दे सकते थे इस पेपर के लिए, आराम से आप उसमें क्वेश्चन कर सकते थे। उसके बाद ये जो नेक्स्ट वाला पैसेज है, जो नेक्स्ट पैसेज है ये वाला, ये थोड़ा सा लेंदी पैसेज था, इसमें काफी सारी चीजें आपको समझने वाली थी। सेकंड पैसेज जो आप देख रहे हैं ये देखिए थोड़ा लंबा भी है और इसमें काफी सारी चीजें जो आपको समझने वाली थी क्योंकि वो इन्फ्रेंस बेस्ड, uh, क्वेश्चंस थे इसके ऊपर। According to the author how did this happen. Uh, यहां पर एक वोकैबुलरी का क्वेश्चन है, which of the following is not true in the context of the passage. अब not true में बाकी तीन ट्रू हैं तो इसका मतलब आपको उसकी भी ध्यान देना पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट बन सकता था। It may be inferred from Rene Descartes view, again एक इन्फरेंशियल बेस्ड क्वेश्चन था। तो ये थोड़ा सा एक टिपिकल, uh, पैसेज हो सकता था बच्चों के लिए जिसमें बच्चों को ज्यादा टाइम लग सकता था, प्लस नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी आप कम अटेम्प्ट कर सकते थे। तो यहाँ पे आपके पास पांच क्वेश्चन थे, पांच में से मुझे लगता है कि दो के आसपास क्वेश्चंस आप इसमें कर सकते थे। तो अभी तक हमारा स्कोर चल रहा है दस में से छह का। अगले में ये एक बहुत ही, अ, एक स्टोरी टाइप था, एक नरेशन टाइप डिस्क्रिप्टिव जिसमें आपको एक स्टोरी सी बताई गई है। ये एक पैसेज ऐसा था जो आराम से हम, अ, कर सकते थे, इसमें ज्यादा ऐसे कोई क्वेश्चन भी नहीं थे। It was moderately easy passage, ठीक है। इसमें अगर आप देखें क्वेश्चंस में भी, from the passage it is evident, uh, in the sentence this, what does this means, यहां पर आपसे पूछा गया है फिगर ऑफ स्पीच। अगर आपको याद हो जितने भी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के सेशंस मैंने लिए हैं उसमें फिगर ऑफ स्पीच भी मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से उनको करना है, राइट। सो जैसी जैसी चीजें और जिस तरीके के पैसेज हम प्रैक्टिस में कर रहे थे, कुछ कुछ हमने सिमिलर लाइंस पे CLAT के पेपर में देखे। From the passage we can conclude, ये तो हमने अभी अपने मैराथन सेशन में ही जो कल आपको कराया था उसमें बताया था कि किस तरीके से आप पैसेज का कंक्लूजन निकालते हैं, ठीक है। उसके ऊपर हमने प्रैक्टिस भी करी थी अपने सेश-, अ, सेशन में, तो वहां पर देखिए उसी के जैसा क्वेश्चन आ गया है। तो यहां से मुझे ऐसा लगता है अराउंड थ्री टू फोर क्वेश्चंस आप इसमें से कर सकते थे। तो मतलब पंद्रह क्वेश्चन में से अभी हमारा स्कोर हो गया है नौ से दस, नौ से दस हमारा स्कोर हो चुका है। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। अगला पैसेज, इसमें भी हमारे को जो टाइम है, क्वेश्चन अगर हम देखें, central idea, cause of Germany defeat, again it's a direct factual question है। फिर ये इन्फ्रेंस बेस्ड क्वेश्चन है। अगेन टेंजिबिलिटी का मतलब क्या होता है ये तो हमें पता है, ये तो हमने कहा कि भाई टेंजिबल क्या होता है, इंटेंजिबल क्या होता है। ठीक है, व्हाट मेक्स, तो अगेन इसमें से चार आप कर सकते हैं, तो आराम से आपके बीस में से हम चौदह तक पहुंच चुके हैं, बीस में हम चौदह तक पहुंच चुके हैं। और ये है आपका next main idea, the tone of the surrender speech is, tone कैसी थी, तो आपको बताया था मैंने इसके ऊपर भी कल ही अपने मैराथन सेशन में कि टोन हम किस बेसिस पे आइडेंटिफाई करते हैं। ठीक है, तो वो भी है इसमें। Which one of the following is least likely to be used for Churchill and the poets, ये तो बेसिकली अगेन आपके पास metaphor, onomatopoeia, simile, transfer, epithet, ये सब हमने डिस्कस किया था अपनी क्लासेस में कि ये क्या-क्या होता है। तो मेरा मानना है कि अगेन पूरे के पूरे आ, जो इंग्लिश का सेक्शन है उसको अगर हम देखें तो out of thirty questions, out of thirty questions आपका स्कोर, मैं इसमें वो बता नहीं रहा हूं कि आपको कितने अटेम्प्ट करने चाहिए थे, कितने सही। मेरे हिसाब से, मेरे हिसाब से out of these thirty if you invest around eighteen minutes to twenty one minutes you could score us around से एटीन टू ट्वेंटी मार्क्स ये आपके एक्चुअली में इसमें से आ सकते थे अगर आप इस पे बिल्कुल फोकस से इसको पढ़ते और ध्यान से इसको करते, इतना टाइम लगता तो it is not that difficult. मेरा मानना यह है कि इंग्लिश का जो सेक्शन था वो एक मॉडरेट लेवल का था, ठीक है, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था। Yes, because of the length of the passage वो स्लाइटली बच्चों को थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता था क्योंकि एकदम से लेंथ को देख के हम लोग डर जाते हैं। लेकिन मेरा मानना यह है कि इंग्लिश के सेक्शन में अगर आपने अठारह से इक्कीस मिनट लगाए हैं तो आपका स्कोर अराउंड एटीन टू ट्वेंटी या ट्वेंटी प्लस इसको कह सकते हैं, आप इसमें ला पा सकते थे। ठीक है, तो ये है इंग्लिश का। अब मैं बुलाऊंगा मैम को कि वो आपको लेके चलेंगी। आइए मैम फटाफट से।
हेलो क्लास, होप सो आप लोग का इंग्लिश का सेगमेंट बहुत अच्छा गया होगा। अब जरा फटाफट यहाँ पे आप लोग लीगल सेगमेंट में हम लोग डिस्कस करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो जो एक हवा बना है ना कि CLAT का सिलेबस चेंज हो गया, यार हम इसका सिलेबस, हम इसका एग्जाम नहीं देंगे, तो ये आप लोगों का मेंटालिटी है, बिल्कुल हटा लीजिए, बिकॉज आप लोग पैराग्राफ से देख सकते हैं कि क्वेश्चंस कितने इजी आ रहे हैं। अब मैं आप लोगों को यहाँ पे लीगल का डिस्कस करूंगी। सो लीगल का देखिए कि कैसे पैराग्राफ आए हैं। उसके बाद आपको मेरे बाद कुमार आकाश सर रीजनिंग और मैथ्स का आप लोगों को क्वेश्चंस बताएंगे। ये सब आप लोगों का सेगमेंट है इसका करंट अफेयर का। होप सो आप लोगों का करंट अफेयर अच्छा गया होगा। ठीक है, करंट अफेयर में भी बेसिकली CLAT में एक साल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगर एक साल आप लोगों ने अच्छे से न्यूज़पेपर, टीवी देखा है तो आप लोग इसको इजीली क्रैक कर सकते हैं। अब देखिए लीगल का सेगमेंट। लीगल में मैं आपको क्या बोलती थी, जो भी यहाँ पे कैंडिडेट हैं, आप लोगों को law of tort, law of contract, criminal law, constitution and other law subjects पे आप लोग को फोकस करना है। अदर लॉ सब्जेक्ट पे जैसे हम लोग Hindu law, Muslim law, IPR, POCSO act या और भी आप लोग का इंटरनेशनल लॉ, हमने ये चीज एग्जैक्टली यूट्यूब में भी पढ़ा और पेड बैच में भी हम लोगों ने बहुत इसको इजीली पढ़ा है। अब देखते हैं कि पैराग्राफ आप लोगों का किस सेगमेंट से आया है। सबसे पहले आप लोग बेटा यहाँ पे सेशन को लाइक कर दो और इस सेशन के लिंक को कॉपी करके आप लोग शेयर करिए। और जो भी यहाँ पे कैंडिडेट है, मैं आपको बता दूं बेटा कि 18 दिसंबर से आप लोगों का 18 दिसंबर को CLAT का 2023 का एग्जाम होने जा रहा है, यानी कि इसी साल आप लोगों के पास मौका है CLAT 2023 का एग्जाम देने का, जो कि 18 दिसंबर 2022 में हो रहा है। सो जो भी कैंडिडेट इस एग्जाम को क्रैक नहीं कर पा रहे हैं तो निराश मत होइएगा, आप लोग दिसंबर के सेशन में आइए। सो क्लास देखिए आप लोगों का जो पहला पैराग्राफ है, to maintain the secular character of the Indian polity. एक बात बताइए, अभी रिसेंटली न्यूज में क्या चल रहा है रिलीजन के ऊपर, आप सब जानते हैं। तो ये जो पहला पैराग्राफ है क्लास आप लोग का, to maintain the secular character of the Indian polity, not only does the constitution guarantee the freedom of religion but it also against the policy of the constitution. मतलब पहला पैराग्राफ आप लोगों का सेकुलर, सेकुलर क्या है, ये वर्ड हमने सबसे पहले प्रियम्बल में देखा है और सेकुलर it means ये आप लोगों के फंडामेंटल राइट में भी इंक्लूड है, आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक। तो मतलब पहला टॉपिक आप लोगों का कॉन्स्टिट्यूशन का आया है। और देखिए आप लोग घबरा जाते हैं ना कि यार इतना लंबा पैराग्राफ, बट देखो सिर्फ 10 से 15 लाइन का आप लोग का ये पैराग्राफ है। और क्वेश्चंस देखिए, क्वेश्चंस आप लोगों के सेम वैसे ही हैं, प्रिंसिपल फैक्ट वाले क्वेश्चंस हैं। तो प्रिंसिपल में हमें मालूम चल गया कि आप लोग का कौन सा पैराग्राफ है। और क्वेश्चंस देखिए आप लोगों के, ये देखिए क्वेश्चन में आपको suppose tax payer in the religion segment, then आप लोग का जो कम्युनल राइट्स है रिलीजन में अभी जो बेसिक चल भी रहा है, तो हम पहले भी जानते थे कि करंट में आप लोग का लीगल करंट न्यूज भी, उसमें से भी क्वेश्चंस आप लोग के आ सकते हैं। ओके, <coughs> उसके बाद सेम आप लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन भी यही है। देन स्टेट गवर्नमेंट जो आप लोग का रिलीजन के ऊपर, टैक्स के ऊपर लॉ बनाता है, ये बेसिक क्वेश्चंस आप लोगों के यही हैं। ओके, तो हम लोग का पहला पैराग्राफ हम लोगों ने समझ लिया, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से आया है फर्स्ट पैराग्राफ। ओके, अब चलिए सेकंड पैराग्राफ क्या है। देखो एक फर्स्ट लाइन से ना हम लोग को मालूम चल जाता है कि ये क्वेश्चन आप लोग का कहां से आया है। तो बेटा आप लोगों का जो सेकंड पैराग्राफ है Where a spouse contract a second marriage. तो सेकेंड मैरिज का मतलब क्या होता है? बाइगेमी। तो मतलब ये हम लोग का सेगमेंट आया है अदर लीगल सब्जेक्ट से हिंदू मैरिज का। तो सेकंड पैराग्राफ आप लोग का हिंदू मैरिज का है। बाइगेमी क्या है हम सब जानते हैं कि अगर कोई हस्बैंड वाइफ बिना डिवोर्स किसी और से शादी करता है तो वो शादी हमारे इंडियन मैरिज एक्ट के अंतर्गत क्या है, हिंदू मैरिज एक्ट के अंतर्गत आप लोगों का टोटली वॉइड है। तो ये सेगमेंट देखिए आप लोग का इस बेस पे है। ओके, तो मतलब सेकंड पैराग्राफ आप लोगों का क्या है, हिंदू लॉ के ऊपर है, अदर लॉ सब्जेक्ट से आप लोग के क्वेश्चंस आए हैं। अब देखिए आप लोगों का ये जो फैक्ट गिवन है, आप फैक्ट को इजीली कर सकते हैं। और हम लोग बहुत जल्द इस वीक एक एक पैराग्राफ का एनालिसिस भी कराएंगे, सो that आप लोगों ने जो आंसर्स दिए हैं उससे आप लोग मैच कर सकते हैं। ओके, अभी हम आपको बस ब्रीफ में सारे क्वेश्चंस को, सारे पैराग्राफ को यहाँ पे शो करना चाहते हैं, जिससे वो कैंडिडेट्स जो दिसंबर का एग्जाम सोच रहे हैं देने का, आप लोग आइडिया लगा सके कि हमें कितना मेहनत करना है। सो सेकेंड पैराग्राफ आप लोगों ने देखा, आप लोग का हिंदू मैरिज एक्ट का है। नाउ थर्ड वन, अब थर्ड क्या है आप लोग का, relationship between international law and this municipal law. International law हम लोग का अदर लीगल सब्जेक्ट का टॉपिक है, तो देखिए इसके ऊपर क्वेश्चन आ गया। आप सब जानते हैं international law is the weak law, इसको हमने पढ़ा है। और आप लोग का म्युनिसिपल लॉ क्या है, municipal law that is applied to a particular nation, मतलब नेशन पे आप लोगों का जो एक नेशनल लॉ बनता है वो हमेशा हावी होता है, लेकिन इंटरनेशनल लॉ आप लोग का हार्ड होता है। कुसुम बच्चे गुड इवनिंग, कैसे हैं आप लोग? ठीक है बच्चों, तो ये आप लोग का थर्ड पैराग्राफ हो गया इंटरनेशनल लॉ और म्युनिसिपल लॉ के ऊपर आप लोग का कॉमन डिफरेंस है। ओके, डिफरेंस को बताया गया है। उसके बाद वही प्रिंसिपल फैक्ट्स वाले आप लोग के क्वेश्चन है। तो देखो बेटा, सिलेबस जो है वो चेंज किया नहीं गया है, बस प्रिंसिपल को उन लोगों ने ना पैराग्राफ में शो कर दिया है। क्वेश्चन आंसर का फॉर्मेट वही आप लोग का पुराना वाला है, principle and fact. Okay, now अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हम लोग का पैराग्राफ है स्पेशल मैरिज एक्ट का। स्पेशल मैरिज एक्ट क्या होता है? सपोज अगर कोई भी दो अलग अलग रिलीजन का पर्सन शादी करना चाहता है तो शादी वो कौन से एक्ट के अकॉर्डिंग करेगा? स्पेशल मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग करेगा। मतलब हम लोगों का सिलेबस ये क्या है, अदर लीगल सब्जेक्ट से। मतलब इस बार अदर लीगल सब्जेक्ट में हिंदू लॉ, इंटरनेशनल लॉ और आप लोग का स्पेशल मैरिज एक्ट, इसके ऊपर क्वेश्चन आया है। सो, आप लोग गेस कर सकते हैं कि हमें किस पे फोकस करना है। और ये कोई ऐसा सिलेबस नहीं है कि जो हमने पढ़ा ही नहीं है, हमें सब चीज का नॉलेज है। मैंने आप लोग को ऑलरेडी हर एक चीज यूट्यूब सेशन में आप लोगों को यहाँ पे करा रखा है। ओके, सो आप लोग का नेक्स्ट क्या है, fourth paragraph special marriage act का है। ओके, जो डिफरेंट रिलीजन के बीच होता है। आप देख लीजिए, अब आप लोग का फैक्ट्स है, फैक्ट उसके बाद आप लोग के नेक्स्ट क्वेश्चन है। मैम सीयूईटी के लिए भी ये है क्या? नहीं सिमरन बेटा, ये सीयूईटी के लिए नहीं है। सीयूईटी का ऐसा पैराग्राफ वाइज क्वेश्चन नहीं आता है, ठीक है।
एग्जैक्टली। उसके बाद अगर मैं नेक्स्ट पैराग्राफ की बात करूं, और बेटा आप लोगों से प्रॉमिस है हर एक पैराग्राफ को हम लोग पूरा एनालिसिस करेंगे, एक एक क्वेश्चंस को। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कौन सा आप लोग का पैराग्राफ है, कॉन्ट्रैक्ट का, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, जिसकी हमने शुरुआत की थी यूट्यूब सेशन से। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में आप लोगों का मिस्टेक के ऊपर क्वेश्चन है। अब ये पैराग्राफ बिना पढ़े मुझे मालूम है कि अगर कोई भी कॉन्ट्रैक्ट होता है तो फ्री कंसेंट के द्वारा होना चाहिए। फ्री कंसेंट में अगर आप लोग का कोर्जियन के द्वारा कॉन्ट्रैक्ट है, अनड्यू इन्फ्लुएंस, मिसरिप्रेजेंटेशन, फ्रॉड या मिस्टेक, तो आप लोग का कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, मिस्टेक को छोड़ के इन चारों के द्वारा कॉन्ट्रैक्ट आप लोग का वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट होता है। लेकिन अगर मिस्टेक के द्वारा कॉन्ट्रैक्ट हुआ है तो मिस्टेक में कॉन्ट्रैक्ट आप लोग का वैलिड भी हो सकता है, वॉइड भी हो सकता है। सो ये आप लोग का क्या है बच्चे, this is basically the contract question, इसको हम बहुत अच्छे से जानते हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट वन। उसके बाद ये सारे क्वेश्चंस हैं, हम एक एक पैराग्राफ को करेंगे, लेकिन अभी जस्ट मैं आपको शो करना चाहती हूँ CLAT का एग्जैक्ट पेपर क्या है। उसके बाद देखो बेटा आप लोगों का यूनाइटेड नेशन का, ये भी आप लोग का सिलेबस का पार्ट है, तो यूनाइटेड नेशन का क्लास आप लोगों का पैराग्राफ आया है, United Nation Commission on Environment and Development define the sustainable development. Sustainable development का मतलब क्या होता है कि भाई हम आज की रिक्वायरमेंट को कम करके अपने फ्यूचर का भी सोचे, तो इसी के ऊपर आप लोग का ये टॉपिक है। समझ में आ गया? सबसे पहले यहाँ पे जो भी कैंडिडेट है आप लोग पहले फटाफट सेशन को लाइक कर दो। कुसुम आपको दिसंबर का पेपर देना है बेटा, तो आप देख सकते हो आप लोग का पेपर कैसे आया है। तो ये आप लोग का सेगमेंट क्या है, यूनाइटेड नेशन का है। उसके बाद आप लोग के पांच क्वेश्चंस पूछ दिए गए हैं। देन आप लोगों का writ is a public law remedy. अब रिट को भी हम लोगों ने कितने अच्छे से पढ़ा था, पांच तरह के रिट्स होते हैं, that is habeas corpus, mandamus, prohibition, certiorari and quo warranto. इसके ऊपर आप लोग का क्वेश्चन है ये। सो, देख लीजिए आप लोग का रिट का पहले डेफिनेशन है, उसके बाद कौन कौन से कोर्ट के पास पावर होता है इसको ऑथोराइज करने का। ओके नाउ और लास्ट आप लोग का देखो सात पैराग्राफ हो गए। उसके बाद आप लोग का जो लास्ट पैराग्राफ है that is totally based on the again constitution. मतलब इस बार आप लोग का कॉन्स्टिट्यूशन का one, two and three, three paragraph आप लोगों का क्या है, थ्री पैराग्राफ आप लोगों का कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर बेस्ड है। और बेटा कॉन्स्टी ऐसा सब्जेक्ट है जो सीयूईटी के लिए, डीओ के लिए और CLAT के लिए देख ही सकते हो कॉन्स्टी कितना इंपॉर्टेंट आप लोग का टॉपिक है। ओके एग्जैक्टली, सो ये बेटा आप लोग का क्या है, freedom, the constitution of India all citizen Fundamental right which is this is not absolute. मैंने आपको बोला था फंडामेंटल राइट आप लोग का एब्सोल्यूट नहीं होता है। क्यों? Because there are certain restriction attached to it. तो आप लोग का लास्ट पैराग्राफ क्या है, फंडामेंटल राइट के ऊपर यहाँ पे गिवन है। ओके, और ये आप लोगों के क्वेश्चंस हैं। सो बेटा हम लोगों ने देख लिया जो आप लोगों के आठ पैराग्राफ आए हैं, ये आठों पैराग्राफ का हम लोग हर एक टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं और यहाँ पे हमारे साथ काफी सारे कैंडिडेट्स ज्वाइन हो चुके हैं बेटा। तो आप लोग खुद एनालाइज करिए कि आप लोग को जो यहाँ पे पढ़ाया गया है यूट्यूब बैच में, यूट्यूब में पेड बैच में आप लोगों ने कितना पढ़ा और क्या उसमें से चीजें आप लोगों के पेपर में आई हैं कि नहीं आई हैं। और बहुत जल्द हम लोगों का CLAT 2023 के लिए Foundation Batch यहाँ पे बनेगा और जिसको भाई CLAT देना है, देखो बेटा लॉ एंट्रेंस एग्जाम में CLAT is one of the most important law entrance exam in which you can directly go to the National Law University. So अगर आप लोगों को यहाँ पे एडमिशन चाहिए एनएलयू में तो आप लोग को अभी से CLAT का प्रिपरेशन करना है और बहुत जल्द आप लोग का Foundation Batch बनेगा CLAT का, आप सब उसमें एनरोलमेंट कर सकते हैं। अब मैं बुलाना चाहूंगी कुमार आकाश सर को, जो आप लोग को रीजनिंग और मैथ्स का बताएंगे और लास्ट में आशीष सर आपको ये भी बताएंगे जो भी यहाँ पे डीयू और सीयूईटी के कैंडिडेट्स हैं, आप लोगों का जो नया बैच है क्रैश कोर्स बैच, वो तेईस जून से शुरू हो रहा है, आप लोग उसमें कैसे एनरोलमेंट कर सकते हैं।
Hi everyone, my name is Akash. तो गाइस, जैसा कि हम लोगों ने देखा CLAT का पेपर जैसा कि लास्ट ईयर तक आया था, सेम टू सेम उसी टाइप के पैटर्न का पेपर इस बार भी आया है। कुछ नया बहुत ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। और सेम चीज़ same goes with logical reasoning as well as quantitative aptitude. In fact quant में तो पेपर इस साल और भी ईजी हो गया है। तो जब हम लोग लॉजिकल में चलते हैं तो लॉजिकल में जो क्वेश्चंस थे आपके passage based, inference based questions थे, जहाँ पे पैसेज बहुत बड़े नहीं थे, passage moderate life moderate length के थे और आपके पास छः पैसेज आया था। तो जो पहला पैसेज आपका बायोडाइवर्सिटी पे है तो बहुत छोटा पैसेज है। इनफैक्ट कोई भी बच्चा इसको दो या तीन मिनट देगा तो पूरा का पूरा पैसेज आराम से पढ़ सकता है। और इनके क्वेश्चंस भी डायरेक्ट हैं। जैसे पहला जो पहला क्वेश्चन है आपका as per as, as per the passage, which of the following is a challenge for implementation of the post 2020 global biodiversity framework। तो ये डायरेक्ट आपके पैसेज से ही निकल के आ रहा है। अगर आपने एक बार पैसेज ढंग से पढ़ लिया है तो आप डायरेक्ट ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। उसी तरह जितने भी पहले पैसेज के जो क्वेश्चंस हैं वो सारे के सारे डायरेक्ट क्वेश्चन हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर 107, ये भी आपका डायरेक्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 108, ये आपके पैसेज में जो एक्सप्रेशन है, ऑथर ने जो ओपिनियन दिया है उसके बेस्ड पे है। तो अगर आपने पैसेज ढंग से पढ़ा है तो आप ये वाला क्वेश्चन भी आराम से सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जब हम चलते हैं तो यहाँ पर आपका जैसे क्वेश्चन नंबर 109, which of the following is the central theme of the above passage. ये सेंट्रल थीम पे बेस्ड है जो कि आपको इंग्लिश के इंग्लिश के पेपर में भी सेम टू सेम ऐसा ही क्वेश्चन था और लॉजिकल में भी सेम टू सेम, मतलब आप ये बोल सकते हो कि जिसने इंग्लिश वाला पार्ट अच्छे से कर रखा है वो लॉजिकल वाला पार्ट भी अच्छे से कर लेगा, क्योंकि क्वेश्चन में पैटर्न सेम है, लगभग सब कुछ सेम है, ठीक है। नाउ जो हम अगले अगले इसके अगर पैसेज पे चले तो अगला पैसेज जो है आपका रसिया यूक्रेन वॉर को जो फिलहाल अभी हो रहा है उसके बेस्ड पे पैसेज है। तो ये भी बहुत ही फैमिलियर टाइप का पैसेज है, अभी तो करंट सिनेरियो से है तो हमारे लिए बहुत डिफिकल्ट भी नहीं है, और वर्ड्स भी जो इसमें यूज हो रहे हैं बहुत आपके ऐसे नहीं कि वो क्या बहुत डिफिकल्ट है, आराम से पैसेज पैसेज को आप समझ सकते हो। देखो पहला नंबर क्वेश्चन इसमें भी जो है central idea in the passage है। तो अगर आपने एक बार वो जो यूट्यूब सेशन हमारे हुए हैं या जो पेड सेशन हुए जहाँ पे सर ने, आशीष सर ने भी बताया आपको कि कैसे पैसेज का सेंट्रल आइडिया वगैरह हम लोग निकालते हैं, तो आराम से आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते थे। वैसे इसके सारे के सारे क्वेश्चन जो है ये वाले पैसेज के भी आसान है। तो इस पैसेज में अभी तक जो हमारे 10 क्वेश्चन हो गए दो पैसेज के, तो इस 10 क्वेश्चन में आप आराम से 7 से 8 क्वेश्चन सॉल्व कर सकते थे करेक्टली, ठीक है। नेक्स्ट जब हम चलते हैं तो अगला क्वेश्चन आपका कोविड नाइनटीन आउटब्रेक पे है और सिमिलर काइंड ऑफ पैसेज आपके इंग्लिश में भी आया है, उसमें भी कोविड नाइनटीन पे एक पैसेज है, तो सेम थीम पे दो दो पैसेज यहाँ पे आ रखे हैं, ठीक है। तो ये भी पैसेज बहुत ही छोटा है, बहुत डिफिकल्ट भी नहीं है, मुश्किल से 10 लाइन का पैसेज है, आ, आ, आराम से इसको भी पढ़ के आप इसके क्वेश्चंस को भी सॉल्व किया जा सकता है। तो बेसिकली ये भी एक इजी टू मॉडरेट वाले रेंज में आ जाता है ये क्वेश्चन, इसके ये वाला पैसेज भी। अब नो जो इसका जो नेक्स्ट पैसेज है हमारा, ये थोड़ा सा लीगल के साइड का पैसेज है, मतलब थोड़ा आपके मद्रास हाई कोर्ट, ये आपके जो लीगल पार्ट होता है उसके बेस्ड पे ये पैसेज दिया गया है। अब यहाँ पर ये थोड़ा सा आपका मॉडरेट रेंज में हम बोल सकते हैं, इजी साइड नहीं है, थोड़ा मॉडरेट टू डिफिकल्ट है। तो ये वाले क्वेश्चंस भी अगर आप इसके पैसेज अच्छे से पढ़ लोगे तो आराम से इनके क्वेश्चंस भी कर सकते हो। और आप यहाँ पे हर पैसेज पे आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन मिलेगा कि हर पैसेज में आपसे सेंट्रल आइडिया पूछा गया है। तो अगर ये वर्बल की क्लास किसी ने अच्छे से की है या अगर आपने यूट्यूब सेशन हमारा लिया था, कल का मैराथन लिया था, तो आराम से आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते थे, ठीक है। नेक्स्ट जो आपका अगला जो पैसेज है ना, अगला जो पैसेज है ये भी आपका, ये थोड़ा सा, ये भी थोड़ा लेंदी पैसेज है बाकी पैसेज के कंपैरिजन में, ठीक है। ये थोड़ा लेंदी है, तो इसमें जो क्वेश्चंस हैं वो भी थोड़े, मतलब चूंकि डेटा बेस्ड पैसेज है, डेटा है इसके अंदर, डेटा से आपसे पूछा गया है, तो पैसेज को बहुत ध्यान से पढ़ना है और उनके डेटा को बहुत ही ध्यान से देखना है, ठीक है। ये क्वेश्चंस भी आपके, इनके जो 5 क्वेश्चंस है उसमें से आप 3 क्वेश्चंस आराम से कर सकते थे। ना जो अगला पैसेज है आपका, ये आपके जो टोटल 6 पैसेज हो गए, लास्ट पैसेज भी आपका इजी वाला पैसेज है, लास्ट भी। तो इस साल के अगर आप एक बहुत ही अच्छा ऑब्जर्वेशन ये देखो ना, तो सारे के सारे पैसेज इजी थे। पिछले साल बहुत लेंदी लेंदी थे, इस बार लॉजिकल के अंदर पैसेज छोटे छोटे आए हैं, मुश्किल से 10-12 लाइन के पैसेज हैं और बहुत ही फैमिलियर टाइप का पैसेज है। कुछ ऐसा कोई टॉपिक नहीं है जो हमने बिल्कुल सुना ही नहीं है। जैसे कभी-कभी आ जाता है साइंस एंड टेक से आ जाते हैं क्वेश्चंस, तो वैसे वाले कोई भी पैसेज नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन भी आराम से आप सॉल्व कर सकते थे इस पैसेज को पढ़ के। अब इसके बाद जब हम लोग क्यूए में पहुंचते हैं तो क्यूए में तो और भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो बच्चा मैथ्स का एटलीस्ट 50% ही पढ़ के गया था, जो टॉपिक मैंने कल भी बताए थे कि अगर आपने परसेंटेज पढ़ लिया है, अगर आपने रेशियोज पढ़ रखा है, अगर आपने एवरेज पढ़ रखा है, ठीक है, अगर आपने प्रॉफिट एंड लॉस पढ़ रखा है, अगर आपने ये 4-5 टॉपिक भी पढ़ लिए थे, तो आपके लिए इस साल का जो क्वांट का पेपर है वो ईजी है in comparison to last year. Direct question है, ना कोई पाई चार्ट ना कोई बार ग्राफ, कुछ भी नहीं है, डायरेक्ट डेटा है और डेटा भी बहुत डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। तो इस बार का जो क्वांट है वो आराम से आउट ऑफ दोस 15 क्वेश्चंस है, आराम से एक बच्चा जो एक मॉड, एक, जो एक मीडियम लेवल का बच्चा है जिसने मैथ्स अच्छे से पढ़ के गया है, वो 12 क्वेश्चन तो आराम से कर लेगा, ठीक है। इनफैक्ट अगर आपने कल का हमारा मैराथन देखा होगा तो वो वाले बच्चे जिन्होंने मैराथन कल अटेम्प्ट किया था मेरे साथ उनके क्वेश्चन, वो लोग भी आराम से इसके 12 से 13 क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे विद इन 12 टू 13 मिनट्स, एक मिनट से ज्यादा इसमें नहीं लगने वाला है। सो इस साल बहुत ही इजी पैसेज बेस्ड आपका क्वांट के अंदर क्वेश्चन आया है। तो जो बच्चे क्वांट छोड़ के जाते हैं उनके लिए थोड़ा सा इस बार गड़बड़ हो गया क्योंकि क्वेश्चन बहुत ईजी आ गए। तो जिसने ये क्वांट के क्वेश्चन 12-13 क्वेश्चन आउट ऑफ दोस 15, अगर वो 12-13 भी करके आया है तो आप ये सोचो उस बच्चे को कितना एज है, उस, उस बच्चे का रैंक कितना अप हो जाएगा वो 12-13 जो क्वेश्चंस के मार्क्स आएंगे उसके वजह से, ठीक है। तो क्वेश्चन बहुत ही इजी थे। पहला वाला क्वेश्चन आपके बेसिकली परसेंटेज एंड रेशियोज पे, पे था, तो जिसने परसेंटेज पढ़ रखा है और रेशियोज का जिसको कॉन्सेप्ट मालूम है वो ये क्वेश्चन आराम से कर सकता है। बहुत ही छोटा सा पैसेज भी है, बहुत ही छोटा डेटा भी है, बहुत ज़्यादा डेटा भी बहुत कॉम्प्लेक्स नहीं दिया गया है, ठीक है। अच्छा, जो अगला क्वेश्चन है वो भी आपका परसेंटेज पे है, वो भी same to same direct percentage as well as आपका एवरेज वगैरह पे क्वेश्चन है, परसेंटेज एंड आपका प्रॉफिट एंड लॉस पे क्वेश्चन है ये। तो ये दूसरा वाला पैसेज भी ईजी है, बहुत ही ईजी है in comparison to last year, और in fact last to last year से अगर आप कंपेयर करो तो बहुत ईजी है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट जो उसका लास्ट पैसेज था, last passage is based on ratios और यहाँ भी परसेंटेज है। तो देखो बेसिकली इस साल तीन टॉपिक को उन्होंने पकड़ा है मैथ्स में, एक आपका परसेंटेज हो गया, एक आपका रेशियोज होगा और एक हो गया आपका प्रॉफिट एंड लॉस। ये तीन ही टॉपिक उन्होंने पूरे मैथ्स में और तीनों पैसेज उसी टाइप के दे रखे हैं और तीनों में डेटा डायरेक्ट है, ठीक है, ना कोई टेबल है, ना कोई बार ग्राफ है, ना कोई पाई चार्ट है, कुछ भी नहीं है। तो बहुत ही आसान इस बार, इस बार आपका क्वांट का टॉपिक था, क्वांट का जो सेक्शन था बहुत ही आसान था। तो आराम से एक मॉडरेट बच्चा भी इसमें, अ, क्वेश्चन आउट ऑफ 15 12 तो किया जा सकता है विद इन 12 टू 13 मिनट्स, ठीक है। नाउ सो ओवरऑल तो पेपर अगर आप देखोगे इस पूरे CLAT का overall paper in comparison to last year थोड़ा सा आसान आया है in terms of maths, in terms of logical reasoning. Now I will invite Ashish sir, एक बार आ जाइए।
ऋषभ, आंसर आपके लिए अलग से हम लोग एनालिसिस करेंगे, जिसमें एक एक पैसेज हम लोग सॉल्व करेंगे, उसके लिए अलग से सेशन होगा हमारा।
ऑलराइट, तो ऋषभ देखो जो आप बोल रहे हैं एक्सपर्ट नहीं है क्या आंसर बताओ, तो आंसर बताने के लिए बेटा उसके लिए थोड़ा सा आपको करना पड़ेगा इंतजार कि जिसमें हम आपको एक डिटेल इसका आंसर देंगे कि किसका आंसर है, so that you can match with your paper. I am sure आपके पास इसका पेपर होगा क्योंकि आपने पेपर दिया है, ठीक है, और पेपर होगा तो आप जाके उसके आंसर देख सकते हैं। लेकिन अगर हम इस अभी जो हम बता रहे हैं, एक शुरुआती दौर पे जो एक चीज बता रहे हैं कि पेपर ये आपके सामने है, पेपर का क्या लेंथ था, क्या उसका डिफिकल्टी एंगल था, वो इजी था, मॉडरेट था या डिफिकल्ट था, उसके बेसिस पे हम आपको ये बताने आपके सामने आए हैं। तो जैसे सर ने कहा कि मैथ आप कर सकते थे बहुत ज्यादा, लॉजिकल रीजनिंग आप कर सकते थे। सरप्राइजिंगली इस टाइम पे लीगल रीजनिंग भी जो मैम बता के गई हैं वो भी बता के गई हैं कि आप काफी हद तक अटेम्प्ट कर सकते थे।
बिल्कुल।
दी ओनली प्रॉब्लम जो काफी सारे बच्चों से जो सुनने में हमें भी आ रही है वो ये आ रही थी कि इंग्लिश के जो पैसेजेस थे वो थोड़े से लेंथी थे, लेकिन अगर हम उन पर थोड़ा सा टाइम स्पेंड करते तो आपका एक स्कोर हम उस पर बना सकते थे, राइट। तो अगर हम सर बोल रहे हैं कि उस पर आप पंद्रह क्वेश्चन में से दस से बारह क्वेश्चन आप मैथ में कर सकते हो, मैंने बोला आप ट्वेंटी प्लस के आसपास आप इंग्लिश में कर सकते हो, ठीक है। लॉजिकल रीजनिंग में भी सर ने बोला ट्वेंटी के अराउंड आप कर सकते हो, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी अगर हम इसको एक मिनिमम स्कोर भी मान के चले तो फोर्टी हो गया, प्लस टेन या ट्वेल्व नंबर हम मैथ के मान के चले तो आपके आराम से फिफ्टी टू नंबर के आसपास आप इन तीन सेक्शन से पा पा रहे हो।
ट्वेंटी के अराउंड आराम
तो अगर आपको याद हो तो हमने स्ट्रेटजी सेशन में भी आपको ये बात बताई थी कि जब CLAT के पेपर को बाइफर्केट किया जाता है तो वो दो चीजों में किया जाता है, ठीक है। एक होता है जीए और लीगल, क्योंकि उसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं।
हाँ।
एक होता है वीए, क्यूए और एलआर, जिसमें तीनों में मिला के पिचहत्तर क्वेश्चन आते हैं। तो पिचहत्तर क्वेश्चन में से अगर कोई somebody is getting around से 55 के टचिंग का score and similarly you are getting around the same score of 55 to 60 marks in uh, uh, legal and general awareness, uh, you know, collectively, so you get around a score of 110. ठीक है, अब 110 प्लस के ऊपर आपको भी पता है कि क्या होता है, ठीक है, ये वो एक कंफर्टेबल सा स्कोर माना जाता है कि आप एक कंफर्टेबल स्कोर पे हैं, ठीक है। तो इस टाइम पे भी हम लोग यही सजेस्ट करेंगे आप लोगों को। अगर आप पेपर देखेंगे तो पेपर में लेंदी था, वो हर साल होता है, लेकिन जैसे हम हमेशा बोलते हैं कि it's not about hard work, it's about smart work, कि कौन सा क्वेश्चन छोड़ना है कौन सा करना है। Don't fall in love with the question. अगर आपने ऐसा किया है तो डेफिनेटली आप इस पेपर को क्लियर कर जाएंगे और आगे बढ़ पाएंगे, ठीक है। तो अगर मैं देखूं, अगर इस चीज पे, अगर हमने कल की जो क्लासेस करी थी मैराथन की, चाहे वो सर की क्लास थी, चाहे वो मेरी क्लास थी, चाहे वो लीगल की क्लास थी, ज्यादा से ज्यादातर के टाइप के क्वेश्चंस हमने आपको उसमें करवाए थे। आपको ये भी बताया था कि कौन से सेक्शन में ज्यादा आपको क्या मिलेगा। जैसे सर ने बताया लॉजिकल रीजनिंग में कितने सारे क्वेश्चन तो सिमिलर थे जो कि आपने वीए में करे होंगे, सेंट्रल थीम के, इन्फ्लुएंस ऑफ द पैसेज, ये सारी चीजें आपने वीए में भी करी होंगी और ये आपको लॉजिकल रीजनिंग में भी मिल गई, तो डेफिनेटली आपको एक बूस्टअप वहां जरूर मिला होगा। ठीक है, ऐसे ही बूस्टअप के लिए आपको फटाफट से क्या करना है, जब जिन भी लोगों का बच्चों का पेपर दिसंबर में है, ठीक है, उसके लिए भी आपको हमारे से जुड़ना है। कहाँ जुड़ना है? अड्डा 24/7 पे। और जो लोग आप में से CUET की तैयारी करना चाहते हैं, जिन्होंने अभी तक भी ये नहीं, अ, कहीं पर, अ, प्रिपरेशन के लिए कहीं पर लिया है, तो आपको करना है क्या, आपको जाना है अड्डा 24/7 की साइट पर या ऐप डाउनलोड करें, वहां जाके आप इस पे क्लिक करेंगे, under courses you will find, under courses undergraduate entrance exam, in this you go to CUET and in CUET you can take language and general test only. इसका क्रैश कोर्स आपको साइंस का चाहिए, साइंस का ले सकते हैं, Commerce के बच्चे हैं Commerce का डोमेन ले सकते हैं, आर्ट्स का है तो आर्ट्स का ले सकते हैं। मैं Commerce का स्टूडेंट रह चुका हूं तो थोड़ा सा बायस्ड हूं, तो मैंने Commerce खोल दिया। Commerce दिखाने के बाद ये देखिए, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपके पास क्रैश कोर्स है जो कि स्टार्ट हो रहा है 23 जून से। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना, 23 जून वो डेट है जहां से आप जाके इसको ज्वाइन कर सकते हैं। 2199 का ये कोर्स है जहां पर आप इसको क्लिक करेंगे, इधर जाके अगर आप नीचे जाते हैं इस पे क्लिक करें बाय नाउ। बाय नाउ के बाद यहाँ पे आपको डालना है, अ, coupon code Y four six eight and small S and करिए apply. Y four six eight and small S आप अप्लाई करेंगे, आपको ये कोर्स बाईस सौ रुपए का पड़ जाएगा अठारह सौ छब्बीस रुपए में। ठीक है, आप ये कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको बस अब करना क्या है, थोड़ा सा करना है इंतजार, जहां पर आपको जो आंसर्स हैं, ठीक है, वो आंसर्स हम आपको देंगे, तो करेंगे थोड़ा सा इंतजार, सब इसको एनालिसिस करके आपको हमारी साइट पे ही आंसर भी मिल जाएंगे। दूसरा, अगर आप चाहते हैं प्रिपरेशन करना तो भी आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो अब टाइम है, पेपर दे दिया है पूरे साल भर की जिन्होंने मेहनत करी है, पेपर दे चुके हो आप लोग, आज रेस्ट करो। I am sure आप लोगों ने CLAT के बाद अब आगे जो पेपर्स हैं, चाहे वो सिम्बायोसिस हो, चाहे वो एलेट हो एनएलयू दिल्ली के लिए, वो भरा होगा। ठीक है, ऐसे ही एनालिसिस उनके लिए भी लेके आएंगे आपके सामने। ठीक है, तो तब तक के लिए आज की शाम अब थोड़ा सा रिलैक्स करो। एक बहुत बड़ा, कहते हैं बर्डन तो नहीं कहूंगा, लेकिन बहुत बड़ा ऑब्जेक्टिव जो आपके ऊपर था, shoulders of taking this particular paper that is CLAT, वो हो गया है पूरा, है ना। तो आज की शाम अपने आप को पैट ऑन द बैक देके ट्रीट करो। ठीक है, I am sure आप सब लोगों ने अच्छा सा करा होगा। एक स्कोर अगर बताना हो सर, आकाश सर, एक जादुई स्कोर अगर बताना बच्चों को तो हम क्या बता सकते हैं?
सर अगर आप हंड-, अगर कोई भी बच्चा 100 या 105 के आसपास लेके आ रहा है तो I think वो बिल्कुल कंफर्टेबल स्पेस पे है।
बस वेरी गुड। तो उसमें से हमने बता दिया आपको कि तीन टॉपिक्स में से, चाहे वो एल आर ओ, क्यू ए और वी ए के मिला के, तो आपके आराम से 50 प्लस या 55 मार्क्स आपके उसमें आ सकते हैं, ठीक है।
बनने चाहिए। हाँ।
अगर आपके उसमें से आ रहे हैं तो देखिए आपका एल ए और जी ए में पोर्शन बच जाता है अनदर 55-60 मार्क्स लेके आने का। अगर आप ले लिया है तो सर भी ये बोल रहे हैं, मैं भी ये बोल रहा हूँ कि आप एक कंफर्टेबल पोजीशन में होंगे, right. सो आई एम श्योर आप सब लोगों को लेके आएंगे उतने नंबर, ठीक है। हम मिलेंगे आपसे अगले, अ, analysis में बहुत जल्द, ठीक है। तब तक के लिए ऑल द वेरी बेस्ट। ऐसे ही जुड़े रहिए Adda247 के साथ। ये है कुमार आकाश, मैं हूं आशीष गर्ग, और आपके साथ मिलेंगे हम अगले सेशंस में, ठीक है।
आसिफ, अगले सेशन।
All right, take care, bye bye, good evening.
Bye everyone.